चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा एक निर्माता थोक विक्रेता को छः परसेंट लाभ पर उत्पाद बेचता है। थोक विक्रेता खुदरा विक्रेता को आठ परसेंट लाभ पर उत्पाद बेचता है और खुदरा विक्रेता अपने ग्राहक को दस परसेंट लाभ पर उत्पाद बेचता है। ग्राहक द्वारा भुगतान की गई कीमत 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 इकतीस हज़ार चार सौ बयासी रुपये है। इकतीस हज़ार चार सौ बयासी रुपये है। तो एग्जामिनर पूछ रहा है कि निर्माता के लिए उत्पादक की कीमत क्या थी। मैंने ऑलरेडी बताया कि जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन आए और अगर आपको डायरेक्ट निकालना है तो आपको जो लास्ट वाला प्राइस है यानी कि इकतीस चार सौ बयासी आप एज इट इज़ लिख लीजिए और फिर उसके बाद देखिए उसके पीछे क्या दे रखा है परसेंटेज profit दे रखा है ये लॉस। अगर profit दे रखा है तो हंड्रेड ऊपर लिखिए और उसमें ये ये profit का परसेंटेज जोड़ दीजिए और नीचे लिख दीजिए वन टेन, फिर इंटू कीजिए। उससे पीछे देखिए कितना है, profit है या लॉस है। profit है तो हंड्रेड अपॉन में इस profit को यहाँ जोड़ दीजिए, वन जीरो एट लिख दीजिए, इंटू कीजिए। फिर ऊपर देखिए profit है या लॉस है, profit है तो हंड्रेड अपॉन में वन जीरो सिक्स कर दीजिए, बराबर में आपको ये क्या आ जाएगा, निर्माता के लिए आपका कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। तो काटते हैं जरा से, तो यहाँ पे से काटेंगे तो इससे तो मेरी ये वैल्यू चल जाएगी, ग्यारह से काटूंगा तो ये ग्यारह ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा आपका। जब ग्यारह, इसको मैं अलग लिख लेता हूँ, ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा आपका, बाईस, तो ये मेरे पास में बचेगा नौ दो ग्यारह, और ग्यारह अट्ठे अट्ठासी हो जाएगा आपका, तो आठ छः चौदह हो जाएगा, आठ ग्यारह छः छियासठ हो जाएगा आपका, तो यहाँ दो बचेगा और ग्यारह दूनी बाईस बचेगा। यानी कि इसको काटने के बाद में आपका ये मेरे पास जो वैल्यू बचेगी वो टू एट सिक्स टू इसकी वैल्यू बचेगी। अब इससे काट लेते हैं आपका, किससे, इससे काट लेते हैं आपका टू एट टू। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन जीरो एट और ये मेरे पास में कितना हो जाएगा वन जीरो सिक्स, तो ये मेरे पास में कितना होगा आठ छः अड़तालीस, आठ छः अड़तालीस और छः कम छः, इसे काटा लगाएंगे फिर काटा लगाएंगे तो ये वन जीरो आपका एट हो जाएगा। इसको ऐड करेंगे तो ये आठ, ये चार, ये आठ छः चौदह चार और एक और ये एक हो जाएगा, one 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 four four eight इसकी वैल्यू आ जाएगी, वन वन फोर एट इसकी वैल्यू आ जाएगी। इसको अगर मैं मान लीजिए मल्टीप्लाई करूँ चार से, तो चार से मल्टीप्लाई करूँ तो ये कितना जाएगा, चार दूनी आठ, आठ छः चौक चौबीस, हासिल लगी दो, आठ चौक बत्तीस, तैंतीस चौंतीस, चौंतीस हासिल लगा तीन और तीन चार दूनी आठ, आठ और तीन ग्यारह, ये वैल्यू आ रही है। यानी कि इसको इससे मैं काटूंगा तो ये चार पे जाएगा और चार ये पच्चीस हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि जो इसका क्रय मूल्य आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का क्रय मूल्य आएगा, यानी कि ऑप्शन जो सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। अगर इस तरह से नहीं करना तो आप इसे इस तरह से कर सकते हैं। मान लेते हैं कि निर्माता के लिए उसका कॉस्ट प्राइस कितना था आपका, एक्स रुपीज़ था, तो उसने बेचा आगे कितना छः परसेंट के profit पे। जब छः परसेंट के profit बेचा तो छः बटे में इसे मैं सौ लिख सकता हूँ, तो ये दो तिया छः और दो पंजे दस, यानी कि पचास रुपये की चीज़ तीन रुपये के profit में बेच रहा है, तो वो बेचेगा कितने में, फिफ्टी थ्री बाय में फिफ्टी में बेचेगा।
इंटू में। ये आगे क्या बेचता है आपका? निर्माता ने थोक व्यापारी को, थोक व्यापारी खुदरा को बेचेगा तो कितना? आठ परसेंट के profit पे। तो सेम आठ बटे में मैं इसे हंड्रेड लिख सकता हूँ तो ये चार दुनी आठ और चार पच्चीस सौ, यानी कि वो बेचेगा सत्ताईस पे पच्चीस वाली चीज़। फिर वो आगे ग्राहक को बेचेगा दस परसेंट के लाभ पर तो दस बटे में मैं इसे लिखता हूँ आपका सौ, इसे काटूँगा तो दस रुपये पे एक profit है, यानी ग्यारह बटे में दस, यानी कि इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो ग्यारह बटे दस आएगा। और ये जो वैल्यू होगी वो बराबर किसकी होगी आपकी? वो बराबर होगी आपकी आपकी इकतीस चार आठ दो के बराबर। इस वैल्यू को अगर मैं यहाँ भेजूँगा तो सेम वही वैल्यू आएगी, यानी इकतीस आठ दो इंटू में आपका फिफ्टी इंटू में ट्वेंटी फाइव इंटू में टेन बाय में आपका तिरपन इंटू में सत्ताईस और इंटू में ग्यारह। इसको सॉल्व करेंगे तो आपका यही आंसर आएगा, यानी ऑप्शन सी। I hope आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।